अस्सलाम फ्रेंड्स, मैं Khan Nazmi Sharif. Welcome to FH2 classes. Friend, आज की इस वीडियो में हम लोग जो हमने खुसूसी ज़रूरत के हामिल बच्चों की जो वीडियो फर्स्ट पार्ट किया था उसको आज हम कंटिन्यू करेंगे। यानी जो BEHAVIORAL DISORDER है, जो SPECIAL NEEDS CHILD है, जो बच्चों में प्रॉब्लम पाई जाती है, डिसऑर्डर पाए जाते हैं, उनमें हमने आ, दे, आ, कुछ इंपॉर्टेंट बातें देखे थे। जैसे हमने नॉर्मल और एबनॉर्मल में क्या फ़र्क होता है ये देखे थे। इसके बाद हमने नॉर्मल शख्स की क्या क्या खसूसियत होती है ये देखे थे, एबनॉर्मल शख्स की क्या क्या खसूसियत होती है ये सब हमने देखे थे। और इसके बाद हमने एबनॉर्मलिटी के कुछ टाइप देखे थे, जैसे न्यूरोसिस, साइकोसिस। जैसे यहाँ पर दिए गए हैं कि एबनॉर्मलिटी के जो टाइप होते हैं वो कौन कौन से हैं। न्यूरोसिस है, साइकोसिस है, समाज मुखालिफ बर्ताव है, ज़हनी पसमानदगी और जिनसी मरीज़ है। ओके, तो हमने नॉर्मल क्या होता है, एबनॉर्मल बच्चा किसको कहेंगे, फिर एबनॉर्मलिटी के कौन कौन सी किस्में हैं, ये हमने पहले पार्ट में देख चुके हैं ऑलरेडी, जिसमें हमने न्यूरोसिस और साइकोसिस के बारे में थोड़ा डिटेल में देखे थे कि न्यूरोसिस क्या होता है और साइकोसिस क्या होता है। इस आज हम लोग जो है न्यूरोसिस के डिफरेंट टाइप और साइकोसिस के जो डिफरेंट टाइप है इंशाल्लाह उनको देखेंगे। ओके, तो चलिए हम लोग देखते हैं। हाँ, देखिए, शख्सियत से मुतालिक नफ्सियाती अमराज यानी पर्सनालिटी डिसऑर्डर, इसमें सबसे पहला जो है वो न्यूरोटिक अमराज है। न्यूरोटिक जो है इन्हें न्यूरोसिस भी कहा जाता है। देखिए ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ, लेकिन आज थोड़ा सा हम लोग इसको शॉर्ट में रिवाइज़ करेंगे। क्या न्यूरोसिस या न्यूरोटिक क्या है? तो ये पर्सनालिटी डिसऑर्डर है। ओके, अपनी आपकी पर्सनालिटी से लेके या शख्सियत से मुतालिक ये नफ्सियाती अमराज है। ओके, न्यूरोटिक। अब इसको न्यूरोटिक को जो है न्यूरोसिस भी कहा जाता है। इसके मरीज़ को न्यूरोटिक कहते हैं, यानी जिस मरीज़ को ये बीमारी होती है न्यूरोसिस की, उस मरीज़ को न्यूरोटिक कहा जाता है। ओके, अब देखिए इसके मरीज़ में क्या क्या सिम्टम्स पाए जाते हैं। इसके मरीज़ तफक्कुर व तशवीश में मुब्तला, खौफज़दा, अफसुर्दा दिल और नाखुश रहते हैं। यानी जिस जिन अफराद को या जिन जिन लोगों को जो है न्यूरोटिक होता है या न्यूरोसिस होता है, ऐसे लोग जो है हमेशा तफक्कुर व तशवीश में, तफक्कुर यानी क्या, हमेशा फ़िक्र में, कश्मकश में रहते हैं वो लोग। ओके, मतलब पुरसुकून नहीं रहते, हमेशा खौफज़दा रहेंगे, अफसुर्दा दिल रहेंगे, मतलब हमेशा गमगीन रहेंगे, खुश नहीं रहेंगे। इनके ख़यालात में कोई खलल या बेतरतीबी नहीं होती और इनमें वाहमा और गलत तसव्वुरात नहीं पाए जाते, यानी इनके अंदर कोई गलत तसव्वुरात वगैरह नहीं पाए जाते, लेकिन फिर भी ये लोग जो है ये नाखुश रहते हैं। अक्सर वो बेशतर ये मरीज़ ये जानते भी है कि इनके मसाइल क्या है, मतलब इन मरीज़ों को पता होता है कि हमको कहाँ मसला है या हमारा हमारी क्या प्रॉब्लम है। मरीज़ ख़याली बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं, यानी वो सिर्फ एक इमेजिनेटिव जो डिसऑर्डर है उसमें मुब्तला हो जाते हैं। हालांकि वो सेहतमंद होते हैं, यानी अगर देखा जाए तो वो फिज़िकली एकदम सेहतमंद होते हैं, लेकिन उनको ख़याली बीमारियाँ हो जाती है, वो ऐसा इमेजिन करने लगते हैं कि ये बीमारी उनको हो चुकी है। बहुत ज़्यादा सोते हैं और बाज़ औक़ात बहुत सारी बातें बूझ कर भूल जाते हैं। यानी ऐसे जो मरीज़ होते हैं, न्यूरोटिक मरीज़ जो होते हैं, वो बहुत ज़्यादा सोते हैं और जो है बहुत सारी बातें जो है वो जानबूझकर भूल जाते हैं ताकि दबाव और खिंचाव के हालात से राह फ़रार इख्तियार की जाए। यानी वो बहुत सारी बातों को नज़रअंदाज कर देते हैं ताकि उनको जो तना दबाव, जो तनाव महसूस होता है वो उससे जो है राहत हासिल कर सके, वो उससे फ्री हो सके। तो इसके लिए ऐसे मरीज़ जो है जानबूझकर कुछ कुछ चीज़ों को इग्नोर करते और भूल जाते हैं। तो देखिए न्यूरोटिक क्या देखे हमने कि न्यूरोसिस जो है कि ये पर्सनैलिटी डिसऑर्डर है, इसका मरीज़ हमेशा आपको फ़िक्र में नज़र आएगा, हमेशा कश्मकश में नज़र आएगा, खौफ ज़्यादा रहेगा, नाखुश रहेगा। ओके, इसके मरीज़ों को पता होता है कि उनको कौन, उनका प्रॉब्लम क्या है। ओके, और उनको कोई फ़िज़िकली कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन मेंटली यानी उनके दिमाग के अंदर या उनके ख़यालों में ऐसा वहम उनको हो जाता है कि उनको ऐसी सी प्रॉब्लम है। ओके, अब यहाँ पर इसके जो डिफरेंट टाइप है हम वो देखेंगे। सबसे पहला जो टाइप है वो है तशवीश व तफक्कुर का मर्ज़, यानी जो न्यूरोटिक डिसऑर्डर है उसके अंदर सबसे पहला टाइप जो है वो एनजाइटी डिसऑर्डर है। एनजाइट एनजाइटी यानी क्या? यानी हमेशा किसी भी चीज़ की फ़िक्र रहना। एनजाइटी यानी हम इसको ऐसे कह सकते हैं कि हमेशा फ़िक्र रहना या फिर ख़तरा रहना कोई भी चीज़ का, या हमेशा कश्मकश में रहना। बग़ैर किसी ख़ास वजह के भी इसका मरीज़ मुख्तलिफ़ हालात में हमेशा फ़िक्रमंद रहता है। यानी कोई वजह नहीं भी है, आप देख, आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा कि कुछ कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मामूली सी बात पर जहाँ फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं भी है तो वहाँ पर भी फ़िक्रमंद होते हैं। ओके, अब इसकी कुछ और अलामतें ऐसी है जो एंजाइटी डिसऑर्डर है उसकी कुछ अलामतें और यहाँ पर दी गई हैं। क्या है देखिए, तनाव में रहना, यानी जो एंजाइटी डिसऑर्डर है ये न्यूरोटिक जो है, न्यूरोसिस का एक टाइप है एंजाइटी डिसऑर्डर। तो जो एंजाइटी डिसऑर्डर ऑर्डर का जो मरीज़ है उसकी क्या सिम्टम्स है देखिए, हमेशा तनाव में रहना, चिड़चिड़ापन, दिल की धड़कनों का तेज़ी से धड़कना, ओके, ये इसके सिम्टम्स है। ओके, देखिए क्या क्या है, बदन से बहुत ज़्यादा पसीना निकलना, नींद ना लगना, फ़ैसले करने, तवज्जो मरकूज़ करने में दुश्वारी का सामना वगैरह। मतलब उनको पता होता है ऐसे मरीज़ों को कि हमारी प्रॉब्लम कहाँ है, उसका सोल्यूशन क्या है, लेकिन फिर भी वो सही तरीके से फ़ैसला नहीं ले पाते और जहाँ पर इतना मतलब फ़िक्र करने वाली बात नहीं भी होती है तो वो वहाँ पर फ़िक्र करते हैं। ओके, अब देखिए बाज़ माहिर नफ्सियात का कहना है कि इसके मरीज़ ऐसे ख़ानदानों में पाए जाते हैं जहाँ इनसे इनकी इस्तेआत से ज़्यादा बुलंद मकासिद के हुसूल की तवक्को की जाती है। यानी ये जो एंजाइटी डिसऑर्डर है वो किस वजह से होता है, क्योंकि ये मतलब वो ज़्यादातर ऐसी फैमिलीज़ में होता है जहाँ पर बच्चों को उनकी एबिलिटी के एबिलिटी से बढ़कर उनसे उम्मीदें की जाती हैं, उनसे एक्सपेक्टेशन की जाती है। यानी जो एवरेज बच्चा है उससे भी एक्सपेक्टेशन की जाती है कि वो क्लास में अव्वल नंबर आए या वो क्लास में फ़र्स्ट आए। तो इसकी वजह से ऐसे जो मरीज़ है वो हमेशा फ़िक्र में रहते हैं, हमेशा तशवीश में रहते हैं, हमेशा वो लोग जो है चिड़चिड़े हो जाते हैं, टेंशन की वजह से उनको नींद वगैरह भी नहीं आती। ओके, तशवीश के मरीज़ का इलाज किया जाए तो इसका सही रद्द अमल फ़ौरन ज़ाहिर होता है। बर्ताव में तब्दीली तरीका इलाज के।
ज़रिए मरीज़ का फौरी इलाज हो सकता है, यानी उनके बर्ताव में तब्दीली वगैरह, जो थेरेपी वगैरह, बिहेवियर थेरेपी वगैरह के ज़रिए ऐसे मरीज़ों का इलाज किया जा सकता है। तो हमने क्या देखे देखिए न्यूरोसिस जो है उसका एक टाइप है एनजाइटी डिसऑर्डर। एनजाइटी डिसऑर्डर में क्या होता है कि मरीज़ मतलब जहाँ पर ज़्यादा फ़िक्र करने वाली बात नहीं भी होती तो भी मरीज़ वहाँ पर ज़्यादा फ़िक्र करते हैं, हमेशा तशवीश में रहते हैं, हमेशा फ़िक्रमंद रहते हैं, नाखुश रहते हैं, उनको नींद नहीं लगती, बहुत ज़्यादा पसीना आता है और जो है फ़ैसले करने में वो जो है उनको दुश्वारी महसूस होती है। मतलब उनको पता होता है कि एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है हमारे साथ, लेकिन फिर भी वो सही फ़ैसला नहीं ले पाते। और ऐसा ज़्यादातर ऐसे ख़ानदानों में देखा गया है जहाँ पर जो बच्चों से उनकी काबिलियत से ज़्यादा उम्मीदें की जाती है कि जो एवरेज लेवल का बच्चा है तो उस पर ऐसे फोर्स किया जाता है या उससे ऐसे एक्सपेक्टेशन की जाती है कि वो क्लास में फ़र्स्ट आए। तो इस वजह से वो जो मरीज़ है या वो जो बच्चा है वो हमेशा फ़िक्र में, हमेशा चिड़चिड़ा और हमेशा जो है आ, क्या कहेंगे हम तशवीश व तफक्कुर में रहता है ओके? तो जो बिहेवियर थेरेपी है उसके ज़रिए ऐसे बच्चों का इलाज या ऐसे मरीज़ों का इलाज किया जा सकता है। नेक्स्ट टाइप देखिए क्या है, बेजा खौफ या न्यूरोसिस का ही एक टाइप है, ओके, जो शख्सियत से मुतालिक जो डिसऑर्डर है उसका ही एक टाइप है, बेजा खौफ। अंग्रेज़ी लफ्ज़ फोबिया यूनान के लफ्ज़ फोबो से लिया गया, हमें इतना सब जानने की ज़रूरत नहीं है। देखिए बेजा खौफ जो है इसको क्या कहा जाता है, फोबिया कहा जाता है। इंग्लिश में क्या कहेंगे हम इसको, फोबिया कहेंगे, ओके। यानी लोगों के अंदर अलग अलग तरह से या अलग अलग चीज़ों से डर बैठ जाता है, ओके। तो ऐसे जो खौफ या ऐसे जो डर हैं इनको क्या कहा जाता है, फोबिया कहा जाता है। यानी फोबिया के मानी ही बेजा खौफ होता है, मतलब जहाँ डरने की ज़रूरत नहीं है तो बिना वजह उनके दिल में जो है ऐसे पेशेंट्स के या ऐसे मरीज़ों के दिल में या ऐसे बच्चों के दिल में उस चीज़ को लेकर एक खौफ बैठ जाता है। तो इसमें चीज़ों से मुतालिक अलग अलग तरह के जो फोबियाज़ है वो बयान किए गए हैं। जैसे यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो कुछ एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं। जैसे अगर किसी को ऊँचे मकाम का डर है सपोज़, तो उसे हम एक्रोफोबिया कहेंगे। किसी को खुली जगह का खौफ है, यानी किसी किसी लोगों को खुली जगह में बहुत ज़्यादा भी अगर खुली जगह रही तो वहाँ पर लोगों को खौफ महसूस होता है, तो इसे एग्रोफोबिया कहेंगे। ओके, सन्नाटे में यानी जहाँ पर कोई नहीं है, एकदम सन्नाटा है, ऐसे में भी बहुत सारे लोगों को डर लगता है, तो ऐसे को ऐसे इंसानों को एल्क्रोफोबिया कहेंगे। ओके, जिनको दर्द से डर लगता है, मतलब खुद को तकलीफ़ पहुँचाने से जो डरते हैं उसको एल्गोफोबिया कहेंगे। तूफ़ान की गरज से, बिजलियों की कड़कड़ाहट से जो डरते हैं उनको एस्ट्रोफोबिया कहेंगे। सुइयों का डर होता है, मतलब बहुत सारे मरीज़ ऐसे होते हैं जो डॉक्टर से सुई लेने से डरते हैं, तो इनको बेलोनोफोबिया कहेंगे। बंद मकामत यानी अगर बंद कमरे में किसी को अगर रखा जाए तो वहाँ पर भी कुछ कुछ लोगों को डर महसूस होता है, तो इसे क्लैस्ट्रोफोबिया कहेंगे। खून देखकर बहुत सारे लोगों को चक्कर आ जाते हैं, किसको डर लगता है, कोई किसी को घबराहट होती है तो इसको हेमेटोफोबिया कहेंगे। जरासीम से भी बहुत सारे लोगों को डर लगता है तो इसको मैसोफोबिया कहेंगे। ओके, इसी तरह से अकेला रहने में बहुत सारे लोगों को डर लगता है तो इसे जो कहेंगे मोनोफोबिया कहेंगे। अंधेरे के डर को कहेंगे न्यूटोफोबिया। भीड़ में भी बहुत सारे लोग कतराते हैं तो उसको ऑकोफोबिया कहेंगे। बीमारी से भी बहुत सारे लोग डरते हैं, बीमार होने से इसे पैथोफोबिया कहेंगे।
आग से जो डरने वाले उसको पैरोफोबिया कहेंगे, रेलवे से डरने वालों को साइड्रोफोबिया कहेंगे, ओके। और सेफल सेफलोफोबिया भी एक किस्म है। उसके बाद जो ज़िंदा जल जाने का मतलब बिना वजह खौफ हो जाता है कि हम ज़िंदा ना जल जाए, तो इसे टोपोफोबिया कहेंगे। और जानवरों से जिनको डर लगता है इसको जूफोबिया कहेंगे। तो इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट टाइप के फोबियाज़ बेवजह इंसानों के दिलों में आ जाते हैं। तो ये भी कुछ फिज़िकली डिसऑर्डर नहीं है, ये सिर्फ एक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर है, यानी हमारे बिहेवियर से रिलेटेड, इसे शख्सियत से मुतालिक डिसऑर्डर कहते हैं जो कि न्यूरोसिस है। उसमें सबसे पहले हमने देखे एनजाइटी डिसऑर्डर, उसके बाद दूसरा हमने देखे बेजा खौफ, यानी बिना वजह किसी भी चीज़ का डर बैठ जाना, ओके। देखिए जो बेजा खौफ या जो फोबिया है उसका इलाज भी जो है बिहेवियरल थेरेपी के ज़रिए किया जाता है, मतलब उनके बिहेवियर में चेंजेस लाकर। और ये कैसे किया जा सकता है, तो उस इंसान को जिस चीज़ से भी डर है उसका पता लगाकर उसको दूर करने की जो है कोशिश यहाँ पर की जा सकती है। अब देखिए न्यूरोसिस के अंदर या न्यूरोटिक डिसऑर्डर के अंदर तीसरा है समाजी बेजा खौफ, इसको हम सोशल फोबिया भी कहते हैं। मतलब अक्सर लोगों को किसी मजमे से खिताब करते या लोगों से बातचीत करते हुए खौफ महसूस करते। एक सर्वे में ये बात सामने आई है कि शर्मीले मिजाज के तकरीबन चालीस फ़ीसद लोगों ने इस बात का एतराफ़ किया है कि वो शर्मीले हैं और जो है नब्बे अस्सी फ़ीसदी लोगों ने बताया कि इन्हें भी ज़िंदगी में ऐसे समाजी मौक़े दरपेश आए हैं कि उन्होंने शर्मीलेपन का मुज़ाहिरा की, यानी वो अवाम के सामने तकरीर नहीं कर सके या किसी छोटे मोटे ग्रोह से भी मुकालमा नहीं कर सके। यानी देखिए यहाँ पर मैं इसको शॉर्ट में बता देती हूँ कि समाजी बेजा खौफ क्या होता है कि समाज में, समाज के लोगों में घुल मिलने में, उनसे बातचीत करने में या लोगों से मुखातिब होने में ऐसे लोग जो है डरते हैं, तो इसके लिए इसको क्या कहें कहेंगे हम समाजी बेजा खौफ, यानी बिना वजह डरते हैं, सोशल फोबिया इसको कहा जाता है। अब जिनको सोशल फोबिया होता है, देखिए ऐसे जो लोग होते हैं ये किसी के सामने से खाने पीने, मतलब लोगों के सामने, किसी और के सामने कुछ भी काम करने से जो ये लोग हैं झिझकते हैं, कतराते हैं, ओके। तो सोशल फोबिया जो है ख़ास तौर पर स्कूल के इब्तदाई दिनों में हो सकता है, मतलब बच्चा जब स्टार्टिंग स्टार्टिंग में स्कूल जाता है तब ये सोशल फोबिया हो सकता है, ओके। अब उसके बाद नेक्स्ट हम देखेंगे कन्वर्जन डिसऑर्डर। नेक्स्ट देखिए क्या है कन्वर्जन डिसऑर्डर। इस बीमारी में बगैर किसी, ओके, इस बीमारी में, ये भी न्यूरोसिस का एक टाइप है, इस बीमारी में बगैर किसी जिस्मानी वजह के बीमारी दिखाई देती है, मतलब कोई जिस्मानी नुक्स नहीं होता है। जैसे हमने देखा कि न्यूरोसिस के सारे टाइप ऐसे ही है जिनमें कोई फिजिकल जो है प्रॉब्लम नहीं होती है, ये सिर्फ हमारे दिमाग में या हमारे ख़यालों में होती है। तो सेम कन्वर्जन डिसऑर्डर में भी वही है कि इस बीमारी में कोई भी जो बीमारी हमको दिखाई नहीं देती, मरीज़ के जिस्म में किसी भी तरह का कोई नुक्स या ख़राबी नहीं होती, लेकिन जिस्मानी मरीज़ की अलामतों की वजह नफ्सियाती होती है, यानी जो उसकी जो मरीज़ को जो जिस्मानी बीमारियाँ महसूस होती है वो उसकी नफ्सियात की वजह से, उसके दिमाग की वजह से होती है, ओके, वो उसके ख़यालों में होती है। जैसे कि सपोज़ किसी, मतलब यहाँ पर कुछ मिसालें दी गई, जैसे किसी मरीज़ का हाथ मफलूज हो जाना, यानी किसी का हाथ जो है काम ना करना या किसी के सर में शदीद दर्द होना या बार बार खांसी आना इस तरह से। या फिर हम ऐसा भी कह सकते हैं कि सपोज़ कोई एक फ़ौजी है, वो जंग में लड़ने के लिए गया, वहाँ पर उसने बहुत सारी लाशें देखी और वो डर गया। ओके, उन लाशों को देखकर। अब वो जंग से जब वापस आया और उसको दोबारा जंग पर जाने के लिए कहा गया तो उसने, उसको ऐसा फील हुआ, उसने ये कहा कि मेरे हाथ में बहुत ज़्यादा दर्द है या मैं बंदूक नहीं उठा सकता और उसने जाने से इनकार कर दिया। तो ये उसकी नफ्सियाती बीमारी है, हालाँकि उसको ऐसा कोई फ़िज़िकली जो है प्रॉब्लम नहीं है। जब उसका उसको चेक वगैरह किया गया तो पता चला कि उसको ऐसी कोई बीमारी नहीं है और दूसरे काम वो उस हाथ से बराबर कर सकता है, लेकिन जंग पर जाने का जब उसे कहा जाए तो उसके हाथ में दर्द होने लगता है। तो इस तरह की जो डिसऑर्डर होते हैं उनको कन्वर्जन डिसऑर्डर कहते हैं। यानी जहाँ पर हमको कोई ख़ास जो हमको जिस्मानी बीमारी तो कोई महसूस नहीं होती या कोई जिस्मानी बीमारी दिखाई भी नहीं देती, लेकिन हमारी सोच की वजह से हमको फ़ील होता है कि हमारे इस पार्ट में दर्द है। ओके, तो इसे कन्वर्जन डिसऑर्डर कहते हैं। और इसका जो इलाज है वो कैसे किया जा सकता है? इसका इलाज जो है दवाइयों के ज़रिए और हिप्नोसिस के ज़रिए किया जाता है। यानी हिप्नोटा जो हम हिप्नोसिस वगैरह करते हैं उसके ज़रिए जो है इस बीमारी का इलाज किया जा सकता है, यानी उनके वहम को दूर किया जा सकता है। ये एक तरह का वहम होता है उनके अंदर। ओके, तो ये हो गया कन्वर्जन डिसऑर्डर। तो सबसे पहले हमने देखे एंजाइटी डिसऑर्डर, फिर हमने देखे फोबिया देखे, उसके बाद हमने सोशल फोबिया देखे, अब जो है हमने कन्वर्जन डिसऑर्डर देखे जिसमें कि कोई ख़ास जो फिजी सॉरी कोई जिस्मानी बीमारी तो नहीं होती, लेकिन नफ्सियाती बीमारी मतलब इंसान के ख़यालों में ऐसा लगता है या उसकी सोच ऐसी हो जाती है कि मुझे इस इस टाइप का मर्ज़ है। ओके, अब नेक्स्ट देखिए क्या है, डिसोसिएटिव सोशिएटिव डिसऑर्डर। इसका ये जो है क्या है देखेंगे अभी। देखिए इसको भी हम डिटेल में देखेंगे। देखिए बहुत सारे लोगों को ये लग रहा होगा कि मैं जो है ये डिटेल में क्यों ले रही हूँ। तो देखिए अभी अगर हम शॉर्टकट में लेंगे तो मतलब बहुत सारी चीज़ें हम भूल भी सकते हैं। तो यहाँ पर मैं डिटेल में इसलिए ले रही हूँ ताकि आपको एक एक चीज़ समझ में आए, उनका फ़र्क समझ में आए कि कौन सी बीमारी में क्या फ़र्क है। और रही बात जो है पीपीटी वगैरह बनाने की, तो मैं डायरेक्टली पीडीएफ जो मेरे पास अवेलेबल होती है उनका इस्तेमाल इसलिए करती हूँ क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं होता है कि मैं इनकी अलग से पीपीटीज़ वगैरह तैयार करूँ और फिर वीडियोस बनाऊँ। तो इसके लिए जो पीडीएफ मेरे पास अवेलेबल है, मेरा मकसद बस यही है, चाहे वो पीपीटी के ज़रिए हो चाहे वो मेरे पास जो पीडीएफ अवेलेबल है उनके ज़रिए हो, कि टेट एग्ज़ाम के लिए जितना मटेरियल हो सकता है मैं आप लोगों तक उर्दू मीडियम के स्टूडेंट तक पहुँचाऊँ, क्योंकि यूट्यूब पर उर्दू मीडियम के स्टूडेंट के लिए कहीं भी कोई भी सोर्स अवेलेबल नहीं है। तो हमारी इतनी कोशिश रहेंगी कि जो कुछ हमारे पास है वो हम आपको दे सके कम वक्त में और आसानी के साथ। ओके, आ, तो इसीलिए मैंने जो मेरे पास पीडीएफ थी इसको पीपीटी वगैरह में ना कन्वर्ट करते हुए मैंने डायरेक्टली एज it is इसको लिया है और इसको मैं वर्ड टू वर्ड आपको इसलिए समझा रही हूँ ताकि ऐसे वर्ड्स जब एग्जाम में आए इससे रिलेटेड तो आपको वो चीज़ें याद आ जाए। ओके, तो अब यहाँ पर हम देखेंगे जो नेक्स्ट वाला है डिसोशिएटिव डिसऑर्डर। अब इसकी एक आम मिसाल, मतलब ये जो जो बीमारी है, ये जो डिसऑर्डर है सोश डिसोशिएटिव डिसऑर्डर जो है, इसकी एक आम मिसाल जो है ये साइकोजेनिक एमनेसिया है। अब इसमें क्या होता है, देखिए इसमें जो मरीज़ होता है, इस ये मरीज़ की जो है याददाश्त चली जाती है, यानी वो अचानक अपने हालात को जो अपने उसके साथ जो अभी चल रहा है उसको भूल जाता है, माजी की तमाम बातें वो भूल जाता है। ओके, अब ये जो एमनेसिया होता है ये कभी कभी किसी दवा के साइड इफ़ेक्ट की वजह से होता है, शराब की वजह से, कोई नशा आवर चीज़ों की वजह से भी ये हो सकता है। अब देखिए, या तो ये बीमार दवाइयों की वजह से हो सकता है या कोई नशा आवर चीज़ों के इस्तेमाल से हो सकता है या फिर दिमाग में किसी हिस्से को चोट पहुंचने की वजह से भी ये मरी, ये मर्ज़ हो सकता है। अगर किसी शख्स की याददाश्त चली जाए तो इस बात की तहकीक नहायत ही ज़रूरी है कि ये किसी जिस्मानी या दिमागी चोट की वजह से है या नफ्सियाती सदमा वगैरह है। ओके, यानी अगर सपोज़ किसी इंसान की याददाश्त चली गई तो हम डायरेक्टली नहीं बोलेंगे कि ये इसकी नफ्सियाती बीमारी है। हम पहले उसकी तहकीक करेंगे कि उसको सर पर कहीं चोट लगी थी या फिर ये उसकी नफ्सियाती बीमारी है। उसके बाद ही जो है मरीज़ का सही तरीके से हम इलाज कर सकते हैं। अब देखिए, इसकी एक मिसाल यहाँ पर दी गई है कि फ़क की जो बीमारी होती है, इसमें क्या होता है कि मरीज़ अचानक से अपना, अपने घर से गायब हो जाता है, अपना नाम, पता, रिश्तेदार सब कुछ भूल जाता है। फिर दो तीन दिन के बाद, दो तीन महीनों के बाद या कई बरसों के बाद अचानक उसको अपनी सारी चीज़ें याद आ जाती है, अपना माजी उसको याद आ जाता है और वो फिर से कुछ फ़ग की हालत में जो पेश आया था वो उसको भूल जाता है। तो इस तरह से ये जो है डिसोशिएटिव डिसऑर्डर होता है जिसमें मरीज़ की याददाश्त चली जाती है। ओके, तो वो जिस्मानी भी हो सकती है या दवाइयों की कुछ नशा आवर चीज़ों की वजह से भी हो सकता है। अब नेक्स्ट जो देखेंगे हम, जो कि न्यूरोसिस में जितना भी चीज़ें हैं इसमें कोई फिजिकली प्रॉब्लम नहीं है, इसमें सारी आपकी जो नफ्सियाती, आपका इमेजिनेशन की वजह से, आपकी सोच की वजह से जो प्रॉब्लम होती है वो सारी जो है न्यूरोसिस में आते हैं। ओके, इसको हम, इसके मरीज़ को हम न्यूरोटिक कहते हैं। अब यहाँ पर हम देखेंगे एम पर्सनैलिटी डिसऑर्डर। अब देखिए ये किस तरह का होता है एम पर्सनैलिटी डिसऑर्डर। ये ऐसा होता है, मतलब इसमें एक ही इंसान के अंदर दो शख्सियत छुपी हुई होती है, यानी वो कुछ वक्त में आ, कुछ कुछ टाइम पर वो कुछ और ही बिहेवियर करता है और कुछ वक्त में वो कुछ और ही बिहेवियर करता है, यानी दो शख्स एक ही इंसान के अंदर दो शख्सियतें पाई जाती है। ओके, और दोनों ही लाशऊरी तौर पर कार फरमा होती है। ऐसा शख्स दिन में मिस्टर ए बनकर रहता है, रात में मिस्टर बी बन जाता है, यानी ऐसा शख्स दिन में कुछ और होता है और रात में उसका बिहेवियर कुछ और ही होता है। जैसे कोई शख्स है जो दिन में बहुत ही जो है तहज़ीब की बातें करता है, बहुत ही जो है सोसाइटी की बातें करता है, बहुत ही समाज से समाज मुखालिफ कोई बर्ताव नहीं करता, लेकिन रात को वही जो है कल, क्लबों में जाता है, मतलब क्लब क्लब वगैरह में जाता है, नशा आवर चीज़ें लेता है, देर रात तक जागता है, मतलब जो दिन में कुछ और होता है रात में कुछ और होता है। ओके, और सुबह जागने पर इसे अपना रात का कोई भी वाक़या याद नहीं रहता, क्योंकि दिन में वो मिस्टर ए की हैसियत से कार फरमा है, यानी वो दिन में कुछ और है और रात में कुछ और है, तो दिन का उसको रात में याद नहीं रहता और रात का उसको दिन में याद नहीं रहता, यानी एक ही इंसान जो है ये दो शख्सियतों को लेकर चलता है। इसे हम कहेंगे एम एम पर्सनैलिटी डिसऑर्डर। अब देखिए न्यूरोसिस का ये लास्ट टाइप है न्यूरोसिस का, ओ कंपल्सिव डिसऑर्डर। ओके, अब क्या है देखिए ओ कंपल्सिव डिसऑर्डर क्या है। देखिए इस मर्ज़ में मरीज़ के जहन में नाखुशगवार वाक़यात और अजीब अजीब ख़यालात आते हैं, यानी बहुत अजीब अजीब जो आम तौर पर या आम हालात में तसव्वुर भी नहीं कर सकता ऐसे ख़यालात उसके जहन में आते।
जैसे क्या मिसाल दी गई, जैसे एक बीवी के जहन में अपने शोहर को जान से मार डालने का ख़याल बार बार आना, या किसी शोहर के दिल में बार बार ये ख़याल आना कि वो अपनी बीवी को सीढ़ियों से नीचे ढकेल दे, या जैसे किसी औरत को दिन में बीसियों मरतबा रगड़ रगड़ कर हाथों का धोना, या रात में सोने के कमरे में जाकर बार बार दरवाज़ा बंद करने के लिए जाना। तो इस तरह के जो ख़यालात हैं जो आम हालात में नहीं, हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते, ऐसे जो नाखुशगवार वाक़यात और अजीब अजीब ख़यालात कभी कभी किसी को आ जाते, मतलब ऐसे लोगों को ज़्यादातर जिनको आते हैं उनको कंपल्सिव डिसऑर्डर होते हैं। यानी किसी को बार बार जो है हाथ धोने की आदत होती है, किसी को बार बार अपने कपड़े झटकने की आदत होती है, ऐसे मतलब बिना वजह ऐसे अजीब व गरीब जो हैं हरकतें वो लोग करते हैं, तो इसको ओ कंपल्सिव डिसऑर्डर कहते हैं। यानी ये ये भी कोई फिजिकली डिसऑर्डर नहीं है। तो न्यूरोसिस में हमने जितने भी देखे वो तमाम पर्सनैलिटी डिसऑर्डर थी, यानी सोच से रिलेटेड नफ्सियाती बीमारियां हैं ये सारी। तो सबसे पहले हमने क्या देखे थे, उसके अंदर हमने एनजाइटी डिसऑर्डर देखे थे, उसके बाद हमने फोबिया देखे, फिर हमने सोशल फोबिया देखे, उसके बाद हमने डिसोसिएटिव बिहेवियर देखे, उसके बाद हमने यहाँ पर जो है एम पर्सनैलिटी डिसऑर्डर देखे और फिर ओ कंपल्सिव डिसऑर्डर देखे। तो सबसे पहले क्या था हमारा, आ, सबसे पहला जो हमारा एनजाइटी डिसऑर्डर था, यानी उसके अंदर मरीज़ को जो है आ, आ, बेचैनी महसूस होती है, मरीज़ को जो है बिना वजह वो हमेशा फ़िक्र में रहता है, हमेशा फ़िक्रमंद रहता है, जहाँ पर फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है वहाँ पर भी वो फ़िक्र में रहता है। फ़ोबिया में क्या होता है, देखिए फ़ोबिया में मतलब बिना वजह बेजा खौफ पैदा हो जाता है कई चीज़ों को लेकर, जैसे आग से रिलेटेड, पानी से रिलेटेड, किसी को पानी से डर लगता है, किसी को आग से डर लगता है, किसी को ऊंचाई से डर लगता है, तो ये डिफरेंट टाइप के फ़ोबिया है। और सोशल फोबिया क्या होता है, देखिए सोशल फोबिया में समाज के अंदर ये समाज के लोगों के साथ घुलने मिलने में ऐसे लोगों को प्रॉब्लम होती है, ना तो वो लोगों के सामने ज़्यादा बातचीत कर पाते, ना कोई अपने रोज़मर्रा के काम वो कर पाते हैं। जैसे कुछ कुछ लोग तो लिख लिखते, अगर कोई आ, कोई इंसान लिखते बैठा है जिसको सोशल फोबिया है और सामने से कोई आ गया तो उसका हाथ जो है रुक जाएगा, वो लिखते लिखते रुक जाएगा। तो इस तरह से जो समाज के अफराद के साथ घुलना मिलने में प्रॉब्लम होती है, अपने ख़यालात का इजहार करने में, कुछ काम करने में जो प्रॉब्लम होती है, इसको सोशल फोबिया कहेंगे। उसके बाद जो है हमने क्या देखे थे, उसके बाद हमने देखे कन्वर्जन डिसऑर्डर, यानी जहाँ पर कोई जिस्मानी बीमारी नहीं होती लेकिन फिर भी हमको लगता है कि हमारे उस पार्ट में प्रॉब्लम है या हमारे उस पार्ट में कोई बीमारी हो गई है, तो ये कन्वर्जन डिसऑर्डर। उसके बाद हमने देखे डिसोसिएटिव डिसऑर्डर, इसके अंदर हमने क्या देखे कि जो मरीज़ जो है वो अपने माजी के वाक़यात को भूल जाता है और जो है उसको कुछ भी याद नहीं रहता है। ये दवा की वजह से, शराब की वजह से, या दिमाग पर चोट वगैरह लगने की वजह से भी हो जाता है कि मरीज़ की याददाश्त चली जाती है। फिर चाहे वो कुछ दिन के बाद, कुछ सालों के बाद, कुछ महीनों के बाद उसकी याददाश्त वापस आ जाती है और जो है वो आ, इसके आ, इस जो एमनेसिया की हालत में जो कुछ भी हुआ था फिर वो उसको भूल जाता है। ओके, फिर हमने एम पर्सनैलिटी डिसऑर्डर देखे कि इसके अंदर क्या होता है कि एक ही इंसान के अंदर दो शख्सियतें होती है कि वो दिन में एक अच्छा काम करता है और रात में आ, कुछ और काम करता है। हम ऐसे नहीं कह सकते कि अच्छा या बुरा, या हम ऐसे कह सकते हैं कि भाई एक ही इंसान के अंदर दो टाइप की शख्सियतें होती है कि वो दिन में मिस्टर ए बनकर घूमता है और रात में मिस्टर बी बनकर घूमता है, और दिन में जो काम वो करता है उसको रात में याद नहीं रहता और रात में जो काम करता है उसको दिन में याद नहीं रहता।
इस वजह से एक ही इंसान के अंदर ये दो पर्सनैलिटीज़ पाई जाती है। उसके बाद ओ कंपल्सिव डिसऑर्डर हमने देखे कि इसमें अलग अलग तरह के ख़यालात आते हैं इंसान के दिमाग में, जो कि नॉर्मली जो है आम हालात में नहीं आते। ओके, जैसे आ, किसी किसी इंसान का किसी दूसरे इंसान को जान से मारने का ख़याल आना, किसी को सीढ़ियों से ढकेलने का, या फिर कुछ कुछ ऐसा भी होता है कि भाई किसी को ऐसा लगता है कि उनके हाथ गंदे हो गए तो बार बार अपने हाथों को धोते हैं, बार बार कपड़ों को झटकना, ये सारी चीज़ें जो है ये ओ कंपल्सिव डिसऑर्डर में आती हैं। ओके, अब देखिए नेक्स्ट हमने देखे थे साइकोसिस। साइकोसिस में क्या होता है, देखिए ये निहायत ही संगीन किस्म के अमराज होते हैं। मरीज़ का हकीकत की दुनिया से ताल्लुक़ जो है टूट जाता है और वो अपने ख्वाबों ख़यालों की दुनिया में रहने लगता है। देखिए साइकोसिस जो है एक दिमागी बीमारी है। ओके, तो ये बहुत ही संगीन बीमारी, जैसे न्यूरोसिस इतनी संगीन बीमारी नहीं थी, उसको हम जो है कुछ थेरेपीज़ वगैरह के ज़रिए या उनसे काउंसलिंग वगैरह के ज़रिए उन बीमारियों को दूर किया जा सकता था बिना हॉस्पिटल जाए। लेकिन साइकोसिस ऐसी बीमारी होती है जिनमें हमको हॉस्पिटल से जो है राब्ता कायम करना पड़ता है, तभी जाकर इन बीमारियों पर काबू किया जा सकता है। तो ऐसे जो मरीज़ होते हैं वो हकीकत की दुनिया से एकदम अलग हो जाते हैं, वो अपने ही ख्वाबों ख़यालों की दुनिया में रहने लगता है। इससे अपने रोज़मर्रा के काम और मामूलात का होश व हवास भी नहीं रहता, मतलब बिल्कुल भी उसको अपने बॉडी पर या अपने दिमाग पर बिल्कुल भी उसको जो है काबू नहीं रहता। ये अमराज दिमागी ख़राबी की वजह से भी हो सकते हैं, यानी किसी के दिमाग में कुछ प्रॉब्लम आ गई तो उसकी वजह से भी जो है साइकोसिस के जो अमराज है, जो डिफरेंट टाइप के साइकोसिस है वो हो सकते हैं। और नफ्सियाती वजूहात से भी, यानी और कुछ नफ्सियाती वजूहात भी हो सकती है। अब इसकी दो बड़ी अहम किस्में हैं, ये हमने पहले ही देखे थे, ऑर्गेनिक साइकोसिस और फंक्शनल साइकोसिस। ओके, यानी साइकोसिस क्या है, एक बहुत ही संगीन मरीज़ है। इसमें जो मरीज़ है ये अपने ख्वाबों ख़यालों की दुनिया में ही रहता है, उसको जो है हकीकत की दुनिया से उसका ताल्लुक़ एकदम टूट जाता है, उसको अपने रोज़मर्रा के कामों से भी कोई लेना देना नहीं होता, यानी वो अपने बिल्कुल होश व हवास में नहीं रहता। अब ये दिमागी चोट लगने की वजह से भी हो सकता है या फिर नफ्सियाती भी हो सकता है, यानी किसी को कोई सदमा वगैरह अगर हो गया तो उसकी वजह से भी ऐसा हो सकता है, या किसी के दिमाग पे कोई चोट लग गई तो उसकी वजह से भी ये हो सकता है। अब हमने देखे थे जैसे कि उसके मरीज़ जो साइकोसिस के मरीज़ होते हैं उनको अजीब अजीब तरह के वहम होते हैं, उनको ऐसा लगता है कि जैसे कोई उनको मारने के लिए आ रहा है या कोई उनको जहर देकर मारना चाहता है, या फिर किसी रस्सी को देखकर उनको लगता है कि ये सांप है, मतलब अजीब अजीब तरह के ख़यालात उनके दिमाग में आते हैं। उनको जो है बेजा लोगों से खौफ होने लगता है, उनको लोगों से डर होने लगता है, उनको ऐसा लगता है कि कोई उनको जान से मारना चाहता है। अब इसके डिफरेंट डिफरेंट टाइप है तो हम वो डिफरेंट टाइप देख लेंगे। सबसे पहले शिज़ोफ्रेनिया। अब देखिए शिज़ोफ्रेनिया क्या है। शिज़ोफ्रेनिया एक आम बीमारी है। शिज़ोफ्रेनिया का मतलब है स्प्लिट या बिखर जाना, यानी जो शिज़ोफ्रेनिया जो बीमारी है, शिज़ोफ्रेनिया का मतलब ही क्या होता है, स्प्लिट होना, टूट जाना या बिखर जाना। अब इसका जो मरीज़ होता है वो अंदर से बहुत ज़्यादा टूट जाता है, यानी बहुत ज़्यादा गमगीन होता है। अब ब्लूटर नामी माहिर नफ्सियात ने शिज़ोफ्रेनिया नाम दिया। इसके मुताबिक मरीज़ की शख्सियत में शदीद किस्म की टूट फूट और बिखराव पैदा हो जाता है। यानी ये जो शिज़ोफ्रेनिया नाम की जो बीमारी है, इसमें जो ये बीमारी है ऐसे मरीज़ को होती है, इस शिज़ोफ्रेनिया जो बीमारी है ऐसे इंसान को होती है जो अंदर से बहुत ज़्यादा टूट जाता है, बहुत ज़्यादा किसी सदमे की वजह से वो बिखर जाता है, उसके अंदर शदीद किस्म की चोट लगी हुई होती है। तो ऐसे जो अफराद होते हैं इनको शिज़ोफ्रेनिया कहते हैं। हाँ देखिए यहाँ पर कुछ दिया कुछ उसके बारे में बताया गया उनके सिम्टम्स क्या क्या होते हैं। तो ऐसे जो मरीज़ होते हैं शिज़ोफ्रेनिया के, इनके ख़यालात, जज्बात शदीद इंतशार का शिकार हो जाते हैं, यानी इनके जज्बात और ख़यालात पर इनको बिल्कुल भी काबू नहीं होता। अगर उनको हम कोई गम वाली ख़बर सुनाएंगे तो वो हंसने लगते हैं, और कोई हंसी की ख़बर अगर सुनाएंगे तो वो जो है गम का इजहार करेंगे, इस तरह से करते हैं वो। इनके ख़यालात में बिल्कुल भी तसलसल नहीं होता, बेतरतीब इनके ख़यालात होते हैं। वो पूछे जाने पर किसी भी सवाल का बेतुका सा जवाब दे देते हैं, यानी उनको पूछा कुछ और जाता है वो जवाब कुछ और ही देते हैं। ओके, अब इस तरह के जो मरीज़ होते हैं उनकी याददाश्त, गुफ्तगू, गौर व खौज़ की कुव्वत बेहद ही नाकिस हो जाती है, यानी ना तो उनकी याददाश्त अच्छी होती है, ना उनका अंदाज़ गुफ्तगू अच्छा होता है और ना ही वो किसी चीज़ पर गौर व खौज़ कर पाते हैं, यानी उनके जो दिमाग है वो बिल्कुल सही तरह से काम नहीं कर पाता है। शिज़ोफ्रेनिया के मरीज़ों का वो अपनी ही दुनिया में रहते हैं, ना उनको अच्छा समझता है, ना उनको गम समझता है, ना उनको खुशी समझती है, वो कहीं भी कुछ भी रिएक्शन दे सकते हैं। ओके, तो इसे शिज़ोफ्रेनिया कहेंगे। और ये किन लोगों को होता है जो अंदर से बहुत ज़्यादा टूट जाते हैं, बहुत ज़्यादा गमगीन होते हैं या सदमे की वजह से ऐसा हो जाता है। तो उसकी कुछ जो है अलामत यहाँ पे कुछ सिम्टम्स दिए गए हैं कि ये जो मरीज़ होते हैं शिज़ोफ्रेनिया के, ये हकीकत की दुनिया से बिल्कुल इनका राब्ता टूट जाता है। मरीज़ के जो जज्बात और इनका इजहार गैर मुतवाज़िन हो जाता है, यानी मरीज़ के जज्बात और वो जो उसका इजहार करते हैं उनमें बिल्कुल भी तवाज़ुन नहीं पाया जाता है, बिल्कुल भी उनमें बैलेंस नहीं होता है। इसके ख़यालात में तरतीब और तसलसल और उमूमियत नहीं होती, यानी इनके जो ख़यालात होते हैं उनमें बिल्कुल भी तरतीब और तसलसल नहीं होता। वो कभी कुछ बोलते तो कभी कुछ बोलते, कहीं भी कभी भी कुछ भी बातें करने लग जाते हैं वो। इसमें तरह तरह के वाहिमे और गलत तख़य्युलात पाए जाते हैं, जो हमने पहले ही देखे कि इनमें बिल्कुल गलत गलत तरह के वहम होते हैं, जैसे कोई उनको मारने के लिए आ रहा है, कोई रिवॉल्वर लेकर उनकी तरफ आ रहा है, या उनको ज़ोर ज़ोर से किसी के चिल्लाने की आवाज़ें आती हैं, उनको जो है कदमों की आहट सुनाई देती है, या फिर वो रस्सी को सांप समझने लगते। ऐसे गलत गलत तरह के जो हेलुसिनेशन यानी वहम और जो डिल्यूशन यानी गलत ख़यालात उनके दिल में आते हैं। मरीज़ अपने ख्वाब ख़याल की दुनिया में और अपने आप में ही गुम रहता है। ओके, अब देखिए शिज़ोफ्रेनिया का इलाज किस तरह से किया जा सकता है। तो शिज़ोफ्रेनिया का जो इलाज है फेनोटी फे, फेनोटियाजिन नामी दवाइयों का इस्तेमाल करके शिज़ोफ्रेनिया का इलाज किया जा सकता है, या इलेक्ट्रिक शॉक यानी जो देखे होंगे आपने कि जो इंसान को दिमागी बीमारी होती है उनका दिमाग सही तरह से काम नहीं करता तो उनको इलेक्ट्रिक शॉक दिया जाता है। तो इस तरह से भी जो है शिज़ोफ्रेनिया के मरीज़ों का इलाज किया जा सकता है। तो हमने क्या देखे, शिज़ोफ्रेनिया के लोगों को होता है जो अंदर से बहुत ज़्यादा टूट जाते हैं, इनकी शख्सियत बहुत ज़्यादा बिखर जाती है, जो बहुत ज़्यादा सदमे में होते हैं, और ऐसे मरीज़ों को अपने ख़यालात पर, अपने इजहार पर बिल्कुल भी जो है कंट्रोल नहीं होता है। ये गम की बातों पर हंसने लगते हैं और हंसने वाली बातों पर गम का इजहार करते हैं, मतलब कहीं भी कुछ भी कर सकते हैं ये। ओके, तो और इसका इलाज किस तरह से किया जा सकता है, इनको इलेक्ट्रिक शॉक वगैरह देकर भी जो है शिज़ोफ्रेनिया का इलाज किया जा सकता है।
अब देखिए जो साइकोसिस उसकी दूसरी किस्म है समाज मुखालिफ शख्सियत, यानी समाज के मुखालिफ इनकी शख्सियत होती है। जो काम समाज में नहीं करना चाहिए वो काम ऐसे लोग करते हैं। ये बहुत ही संगीन मर्ज़ है, ओके। ये मरीज़ अपने आप पर बिल्कुल काबू नहीं रखता, इसका जो है अपने आप पर बिल्कुल काबू नहीं रहता, ना ही लोगों के एहसास और उनके हुकूक की इसको परवाह होती है। मतलब समाज के मुखालिफ इसका बर्ताव होता है, जो चीज़ें समाज को नापसंद है वो इसको पसंद होती है करना, ओके। अब यहाँ पे देखिए समाज मुखालिफ बर्ताव वाले मरीज़ की जो है कुछ अलामतें यहाँ दी गई हैं। ये मरीज़ नहायत ही ज़हीन, तेज़ तर्रार और बातूना होता है। मतलब ऐसे जो जो मरीज़ होते हैं इनको कोई ऐसी नफ्सियाती बीमारी नहीं होती, ना ही इनको कोई फ़िज़िकली बीमारी होती है। ये बहुत ज़्यादा ज़हीन होते हैं और बहुत ज़्यादा बातूने होते हैं। किसी को भी अपनी चिकनी चुपड़ी बातों से फ़ौरन मुतासिर कर लेते हैं। नहायत ही सोशल होते हैं, मतलब किसी में भी घुल मिल जाते हैं, किसी भी नए शख्स से फ़ौरन दोस्ती और ताल्लुकात कर लेते हैं। ये मरीज़ शराब और मुंशियात के भी जो है आदी होते हैं, ओके। इनका अपने जज्बात पर काबू नहीं होता। ये नहायत ही खुदगर्ज होते हैं, शातिर और मक्कार भी होते हैं, लेकिन लोगों को इनकी मक्कारी का इल्म जो है ये बाद में होता है। मतलब ऐसे मरीज़ जो होते हैं ये ज़हीन होते हैं, शातिर होते हैं, मक्कार होते हैं, लोगों को अपनी बातों में उलझा सकते हैं। यानी इनके ना तो दिमाग पर कोई असर होता है, ना ही इनके फ़िज़िकली कोई इनको प्रॉब्लम होती है। जो प्रॉब्लम इनकी होती है क्या होती है कि इनको समाज से कोई लेना देना नहीं होता, इनको लोगों के जज्बात से, समाज के जो रूल है, जो रीति रिवाज है, इनसे इनको कोई लेना देना नहीं होता। ना तो वो समाज की बातों को मानते हैं, ना उनके ज़ाब्तों को, ना उनके कवायद को, ना उनके उसूलों पर अमल करते हैं। यानी बहुत ही बेहिस इंसान होते हैं, किसी का भी इन पर कोई भी असर नहीं पड़ता है, इसलिए इनको समाज मुखालिफ बर्ताव वाले इंसान कहा जाता है। नेक्स्ट हम देखेंगे, देखिए नेक्स्ट क्या है, नैरेसिस्टिक पर्सनैलिटी यानी नरगिसियत, इसको उर्दू में कहा जाता है नैरेसिस्टिक पर्सनैलिटी। अब इस मरीज़ की जो अलामत है वो दर्ज ज़ैल दी गई है। इस मर्ज़ के बर्ताव में ड्रामाइयत होती है, इसके दीगर लोगों से ताल्लुकात भी गहराइयों से नहीं होते हैं, इनके जज्बात के इजहार में भी सतही मतलब जो इनके जज्बात होते हैं वो भी बिल्कुल जो है मुस्बत नहीं होते हैं, या फिर इनके जो जज्बात का ये इजहार करते हैं वो बिल्कुल हकीकत पर मबनी नहीं होते हैं, ओके। और देखिए क्या है, ये मरीज़ अपनी कमज़ोरी और ख़तरात की वजह से दूसरों पर इन्हिसार करते हैं, यानी इनको अपनी कमज़ोरी और उनको दूसरों से जो ख़तरात की वजह से ये क्या करते हैं, दूसरों पर मुनहसिर होते हैं, दूसरों पर डिपेंड करते हैं। ये नहायत ही खुद सर खुद पसंद होते हैं, इसलिए दूसरों से भी तवक्को करते हैं कि लोग इनकी तहसीन व आफरीन करें। यानी ये लोग बहुत ही खुद पसंद होते हैं, जो खुद को ही पसंद करते हैं, अपने फेवरेट होते हैं और चाहते हैं कि लोग भी इनकी तारीफ़ें करें। वो एहसास बरतरी का शिकार होते हैं, यानी इनको ऐसा लगता है कि हमसे बढ़कर कोई नहीं, खुद की शख्सियत को सबसे ज़्यादा आला समझते हैं, खुद को बहुत ज़्यादा अहमियत देते हैं।
आपसी ताल्लुकात में अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए दूसरों से हर तरह के तआवुन की उम्मीद करते हैं। यानी आपसी ताल्लुकात जिससे भी इनका ताल्लुक़ पड़ता है तो ख़ुद की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए ये दूसरों से हर तरह की मतलब चाहते हैं कि दूसरे इनकी ख्वाहिशात को पूरा करें, इनको सपोर्ट करें, ऐसी तवक्को ये दूसरों से करते हैं। ओके, तो क्या है देखिए उसका बाकी अलामत क्या है, यानी ये दूसरों की जो ज़रूरियात और ख्वाहिशात हैं इनको नज़रअंदाज कर देते हैं। क़ुव्वत और इक़्तिदार हासिल करने के लिए ये लोग दूसरों के कंधे पर चढ़कर दूसरों को रौंदते हुए बेहिसी के साथ आगे बढ़ते हैं। यानी ख़ुद को क़ुव्वत, ख़ुद को ताकत और आला रुतबा हासिल करने के लिए ये लोग क्या करते हैं, दूसरों के ऊपर चढ़कर यानी दूसरों का यूज़ करते हैं, उनका इस्तेमाल करते हैं और बेहिसी के साथ ये जो आगे बढ़ जाते हैं। ओके, अमेरिका जैसे ममालिक में जहाँ ख़ुद एतमादी और आगे बढ़ने की दौड़ में लोगों की हौसला अफजाई की जाती है, ख़ुद गर्जी के इस माहौल में ये लोग ज़्यादा कामयाब हो सकते हैं। ये मरीज़ अपनी काबिलियत और सलाहियत के बारे में सही अंदाज़ा नहीं लगा पाते और ख़ुद को बहुत ज़्यादा लायक और बासलाहियत समझ बैठते। यानी उनको अपनी काबिलियत, अपनी सलाहियत का अंदाज़ा नहीं होता, उनको ऐसे लगता है कि सबसे बढ़कर मैं हूँ। ओके, यानी अपनों ख़ुद को वो बहुत ज़्यादा बासलाहियत समझ बैठते हैं और जब नाकामी का सामना करना पड़ता है तो महरूमी और शदीद मायूसी का शिकार जो है ये हो जाते हैं। यानी जब इनको नाकामी का सामना करना पड़ता है तो ये बहुत ज़्यादा महरूमी और बहुत ज़्यादा मायूसी का शिकार हो जाते हैं। अब इसका इलाज किस तरह से किया जाता है? इस तरह के मरीज़ों को इलाज की ज़रूरत उस वक्त पेश आती है जब वो मायूसी और महरूमी का शिकार हो जाते हैं। मतलब जब वो मायूसी और महरूमी में मुब्तला हो जाते हैं, जब उनको ऐसा लगता है कि जो चीज़ की हम उम्मीद कर रहे थे कि हमारी, हम ये कर सकते हैं और वो नहीं कर पाते, तब वो मायूसी का शिकार हो जाते तो ऐसे वक्त में इनका इलाज किया जा सकता है। इन्हें इस वक्त भी इलाज की ज़रूरत पड़ती है जब समाज में, ख़ानदान में या कारोबार में अपने साथियों से ताल्लुकात में बिगाड़ का अंदेशा पैदा हो जाता है। यानी जब लोगों से इनके ताल्लुकात बिगड़ने लगते हैं तब भी जो है इनको इलाज की ज़रूरत पड़ती है। वो अपने मसाइल के लिए दूसरों को ज़िम्मेदार और कसूरवार मानते हैं। मतलब जो खुद उनके साथ जो मसाइल पेश आ रहे हैं वो अपने साथियों को, अपने रिश्तेदारों को, फैमिली मेम्बर्स को जो है इसका ज़िम्मेदार मानते हैं। खुद की खामियों को नज़रअंदाज कर देते हैं, क्योंकि ख़ुद को तो ये सबसे ज़्यादा बेहतर समझते हैं ना, इसके लिए ये क्या करते हैं, खुद की खामियों को नज़रअंदाज कर देते हैं। आपसी ताल्लुकात में खुशगवार माहौल पैदा करके इन्हें सुधारा जा सकता है। यानी आपसी जो ताल्लुकात है वहाँ पर खुशगवार माहौल पैदा करके ऐसे मरीज़ों को सुधारा जा सकता है। ओके, तो ये अभी हमने यहाँ पर देख लिए डिफरेंट टाइप के साइकोसिस डिसऑर्डर, शिज़ोफ्रेनिया देखे, फिर समाज मुखालिफ बर्ताव देखे, फिर न्यूरोसिस देखे। अब और कुछ टाइप हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या है देखिए, नेक्स्ट साइकोसिस जो है इसमें ऑटिज़म आता है। अब ऑटिज़म क्या है देखिए, ऑटिज़म के बारे में बहुत सारे सवाल पूछे गए हैं। बच्चों की ऐसी बीमारी जिसमें तीन चार साल उम्र के बच्चे अकेलेपन का शिकार हो जाते हैं। यानी ऑटिज़म के अंदर क्या होता है कि बच्चे अकेलेपन का शिकार हो जाते हैं, उनको अकेला रहना ज़्यादा अच्छा लगता है। लोगों से अलग थलग खामोश बैठकर पंखे को घूरते हैं या बेजान चीज़ों को देखते रहते हैं। यानी ऐसे जो बच्चे होते हैं ये बिल्कुल बेहिस से होते हैं, इनमें कोई भी ज़्यादा हरकत नहीं होती है, ये अकेले अलग थलग रहते हैं, अकेले रहते हैं, कंटिन्यू एक ही जगह देखते रहते हैं, मतलब किसी भी चीज़ को घूरते रहते हैं।
अपने हम उम्र बच्चों से मिलना जुलना या इनके साथ खेलना कूदना इन्हें अच्छा नहीं लगता। ये बच्चे मायूसी और महरूमी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकते। मतलब ऐसे बच्चे बिल्कुल मायूसी और महरूमी बर्दाश्त नहीं कर सकते। हालांकि अलग थलग रहते लेकिन फिर भी ये मायूसी और महरूमी को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकते। स्कूल के माहौल में या अपनी उम्र के बच्चों के साथ खेलने कूदने में इन्हें बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं होती। यानी अलग थलग रहने वाले, अकेले रहने वाले जो बच्चे होते हैं ये ऑटिज़म का शिकार होते हैं। वालिदैन अगर इन बच्चों पर खुसूसी तवज्जो दे, गर्मजोशी और प्यार का इजहार करे तो इन्हें दुरुस्त किया जा सकता है। यानी वालिदैन की यहाँ बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती है कि अगर उनका बच्चा तन्हाई पसंद है, अकेले में रहता है, तो वो अपने बच्चों के साथ गर्मजोशी और प्यार का इजहार करे, उनको अपने साथ उठने बैठने की आदत डाले, लोगों से मिलाए जुलाए। इस तरह से उस बच्चे की जो तन्हाई की आदत है वो छूट सकती है। ओके, तो ये जो है एक साइकोसिस के अंदर एक टाइप हमने देखे ऑटिज़म का। तो देखिए इस तरह से डिफरेंट टाइप की बीमारियाँ हमने देखी, जैसे शिज़ोफ्रेनिया, ऑटिज़म, नैरेसिस्ट नैरेसिस्टिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर वगैरह, ये जो सारी बीमारियाँ हमने देखे, फोबिया वगैरह, तो ये सारी जो है दो टाइप की बीमारियाँ थी हमने देखे जिनको। ओके, इनमें कुछ न्यूरोटिक थी और कुछ साइकोसिस थी। ओके, न्यूरोटिक के अंदर हमने देखे, न्यूरोटिक की भी कुछ किस्में हमने देखे और साइकोसिस की भी जो है कुछ किस्में हमने यहाँ पर देखे। ओके, तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बहुत ही डिटेल में समझाई हूँ। वीडियो को आप पूरा देखिए, वीडियो को बिल्कुल भी जो है एक से दो मरतबा देखिए अगर समझ में नहीं आता है तो, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और भी जो डिफरेंट टाइप के डिसऑर्डर है इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर करूँगी। और हमारे जो है रीजनिंग के भी जो टॉपिक है इंशाल्लाह, जो डिफ़िकल्ट डिफ़िकल्ट टॉपिक है और जो स्कोरिंग है उनको भी हम इस चैनल पर ज़रूर करेंगे। तो चैनल से एग्ज़ाम तक ज़रूर जुड़े रहिए और दूसरों तक भी इसके लिंक शेयर कीजिए उर्दू मीडियम के स्टूडेंट तक, ताकि सभी का फ़ायदा हो, सभी जो है एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर हासिल करके जो है गवर्नमेंट जॉब हासिल कर सके। जहाँ तक भी हो सकता है वहाँ तक वीडियोस को शेयर कीजिए और अगर एक पॉइंट भी अगर आपको अच्छा लगता है तो उसे लाइक ज़रूर करिए। ओके, और देखिए जो भी जो भी चीज़ें समझाई जा रही हैं, जो भी बताई जा रही हैं, उस पर बिल्कुल आप ध्यान से आप फोकस कीजिए। खुद के नोट्स बना सकते हैं तो नोट्स बनाइए, नहीं टाइम है तो एक वीडियो को दो से तीन मरतबा आप रिपीट कर लीजिए, तो इंशाल्लाह आपके दिमाग में सारी बातें ज़रूर फिट हो जाएंगी। उम्मीद करती हूँ आज जो ये डिसऑर्डर आपको बताए गए हैं, न्यूरोसिस और साइकोसिस से रिलेटेड जितने भी टाइप के डिसऑर्डर थे, जितने भी किस्में थी, डिटेल में, बहुत ही डिटेल में मैंने लाइन टू लाइन आपको बताई हूँ, ताकि आपको एग्ज़ाम के अंदर बिल्कुल भी एक भी पॉइंट अगर आ जाए तो आपको प्रॉब्लम ना हो। हर पॉइंट को मैंने यहाँ पर कवर की हूँ, तो दूसरों तक भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। ओके, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए और नेक्स्ट वीडियो आने तक मुझे दुआ में याद रखिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।